नमस्कार बच्चों, हमारी कक्षा आठ की हिंदी भाषा की पुस्तक का दूसरा पाठ है यह सतंत्रता, सबसे पहले मैं इस कहानी का सारांश आपको बता देती हूँ, सारांश इस प्रकार है, पाठाक चक्रवर्ती अपने मुहले के लड़कों का नेता था, सभी उसकी आग्य करें, तो वहस कर उनका मजा गुड़ाएं, जब खेल शुरू होने वाला था, तो उसका छोटा भाई मक्षन उस पर आकर बैठ गया, पाठाक के कहने पर लड़कों ने उसे गिरा दिया, वह रोता हुँ अपनी मा के पास चला गया, मा ने पाठाक को बुला कर उस पर का दिया, ठीक उसी समय मा का भाई विशंबर बरसो बाद अपनी बहन से मिलने आया, पाठाक के बारे में बातचित करने पर विशंबर ने सुझाब दिया कि मैं इसे मुंबई ले जाकर पढ़ाऊंगा, इस फैसले से मा भी खुश थी क्योंकि उसे डर था कि किसी दिन मैं म को जान से न मार डाले, मुंबई जाकर वे पहली बार मामी से मिला, मामी उसे देखकर खुश न होई, वे बोली ऐसे लड़कों के लिए उसका घर ही स्वर्व होता है, मामा के बच्चे भी उससे बोलना पसंद नहीं करते थे, सब बच्चे खेलते रहते, वे अकेला अलग रहता, उसे अपना शहर मा खेलना, नदी में नहाना, मा की याद आने लगी, उसकी सारी शक्ति समाप्त हो गई, इसकूल में पार्टना याद होने के कारण अध्यापक से पिटाए लगती, किताब खो जाने पर मामी से डाट पड़ती, वे मामा से पूचता मैं घर कब एक वार बुखार होने पर यह सोचकर कि उसकी विमारी मामी की विपत्ति का कारण बन जाएगी, बहब बरसात में भीगता हुआ अपने घर के लिए निकल पड़ा, सब उसे ढून रहे थे, तभी दो सिपाही उसे घर लेकर आए, वहरो रहा था, मामा ने उसके आंसु कर बोला मा छुट्या हो गई क्या, बच्चो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमारा व्यभार सबके साथ अच्छा हो, तथा अपनी बुद्धी और मन को पढ़ाय लिखाए वे अच्छे कारियों में लगाएं, जिससे हमें सभी का प्रेम मिले, इसी के साथ बच्चो म आज आपको हूंवर्थ में दे रही हूं जो आपको अपनी हिंदी भाशा की कॉपी में करना है